परिचय। आज रिया का जन्मदिन है। उसने अपनी क्लास के हर साथी को तीन चॉकलेट देने का फैसला किया है। अब तक वह पाँच दोस्तों को चॉकलेट दे चुकी है, इसलिए उसने पंद्रह चॉकलेट दे दी हैं। कुछ ही देर में 35 विद्यार्थियों वाली पूरी क्लास को चॉकलेट बांटने का उसका काम खत्म हो जाता है। रिया ने कुल मिलाकर कितनी चॉकलेट बांटी? क्या हमें इस सवाल का जवाब पाने के लिए 35 को तीन से गुणा करनी होगी, या इसका कोई और तरीका भी है? इस पाठ में हम गुणा के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। आओ सीखें। गुणा के गुणधर्मों की सूची बनाना। दस, सौ और हज़ार से संख्याओं को गुणा करना। दो अंक वाली संख्याओं को गुणा करना। गुणा से संबंधित तथ्य बताना। लैटिस मल्टीप्लिकेशन एल्गोरिदम का प्रयोग करके बड़ी संख्याओं को गुणा करना। गुणा करना। हमने अभी रिया द्वारा अपने पाँच दोस्तों को दी गई चॉकलेट की संख्या की गणना की, जो थी तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन बराबर पंद्रह। अगर आप ध्यान दें तो पाएँगे कि तीन की संख्या पाँच बार नज़र आ रही है, इसलिए हम इसे पाँच गुणा तीन बराबर पंद्रह भी लिख सकते हैं। आइए एक और उदाहरण लेते हैं। छह जमा छह जमा छह बराबर अठारह। हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं। तीन गुणा छह बराबर अठारह, क्योंकि छह तीन बार आ रहा है। गुणा के गुणधर्म एक। आइए अब गुणा के कुछ गुणधर्मों को देखते हैं। एक गुणा एक बराबर एक, चार गुणा एक बराबर चार, सात गुणा एक बराबर सात। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम किसी संख्या को एक से गुणा करें तो परिणाम वही संख्या होगी। आइए इसके एक और गुणधर्म पर नज़र डालें। एक गुणा शून्य बराबर शून्य, चार गुणा शून्य बराबर शून्य। इसका अर्थ ये हुआ कि अगर आप किसी भी संख्या की गुणा शून्य से करेंगे तो नतीजा होगा शून्य।
गुणा संबंधी गुणधर्म। दो, यहाँ गुणा का एक और गुणधर्म बताया जा रहा है। छह और पाँच, दो संख्याएँ लेकर उन्हें आपस में गुणा कीजिए। हम इन संख्याओं को दो तरह से आपस में गुणा कर सकते हैं। हम या तो छह की गुणा पाँच से कर सकते हैं या पाँच की गुणा छह से कर सकते हैं। छह गुणा पाँच बराबर तीस, पाँच गुणा छह बराबर तीस। अब दो और संख्याएँ लेते हैं, सात और तीन। हम फिर इन्हें दो तरह से आपस में गुणा करेंगे। पहले हम सात की गुणा तीन से करेंगे और फिर तीन की गुणा सात से करेंगे। सात गुणा तीन बराबर इक्कीस, तीन गुणा सात बराबर इक्कीस। हमने ये देखा कि संख्याओं का क्रम कुछ भी क्यों ना हो, गुणा करने पर उनका परिणाम एक सा ही रहता है। दस, सौ और हज़ार से गुणा। आइए अब जानें कि संख्याओं को दस, सौ और हज़ार से गुणा कैसे की जाए। जब हम किसी संख्या को दस से गुणा करते हैं तो यदि उसकी दाईं ओर एक जीरो जोड़ दें तो हमें परिणाम मिल जाता है। आइए सात की गुणा दस से करें। यदि हम सात के दाईं ओर एक जीरो लगा दें तो परिणाम होगा सत्तर। इसी तरह अगर छत्तीस की गुणा दस से करें तो परिणाम होगा तीन सौ साठ। यदि सैंतालीस की गुणा दस से करें तो परिणाम होगा चार सौ सत्तर। जब हम किसी संख्या की गुणा सौ से करते हैं तो हम उस संख्या की दाईं ओर दो जीरो लगा देते हैं और उससे हमें परिणाम मिल जाता है। आइए बारह को सौ से गुणा करते हैं। हम बारह के दाईं तरफ़ दो जीरो लगा देंगे, जिससे परिणाम मिलेगा एक हज़ार दो सौ, बारह सौ। इसी तरह हम तैतालीस की गुणा सौ से करके चार हज़ार तीन सौ परिणाम पाएँगे। जब हम किसी संख्या की गुणा हज़ार से करते हैं तो हम उस संख्या के दाईं ओर तीन जीरो लगा देते हैं और हमें परिणाम मिल जाता है। आइए आठ की गुणा हज़ार से करते हैं। आठ के दाईं तरफ़ तीन जीरो लगा दीजिए और आपको आठ हज़ार परिणाम मिल जाएगा। इसी तरह हम चार की गुणा हज़ार से करें तो परिणाम होगा चार हज़ार।
दो अंक वाली संख्याओं की गुणा। आइए सीखें कि दो अंक वाली संख्याओं की गुणा कैसे की जाती है। आइए तिरसठ की गुणा करते हैं चार से। पहले तीन की गुणा करेंगे चार से। चार गुणा तीन बराबर बारह। अब दो को इकाई वाली जगह पर लाइन के नीचे रखिए और एक को दहाई वाली जगह पर ऊपर रखिए। इसके बाद छह की गुणा चार से करिए और एक को छह के ऊपर रखिए। चार गुणा छह जमा एक बराबर पच्चीस। पच्चीस को लाइन के नीचे रखिए। उत्तर है दो सौ बावन। आइए अब बत्तीस की गुणा बारह से करते हैं। एक, चार पाने के लिए दो की गुणा दो से करिए। चार को लाइन के नीचे इकाई वाली जगह पर रखिए। दो, इसके बाद तीन की गुणा दो से करिए। उत्तर होगा छह। छह को लाइन के नीचे दहाई वाली जगह पर रखिए। तीन, चार के नीचे एक क्रॉस लगाइए। चार, दो की गुणा एक से कीजिए। दो को छह के नीचे रखिए। तीन की गुणा एक से कीजिए। तीन को दो की बाईं तरफ़ रखिए। अब इन संख्याओं को जोड़ दीजिए। उत्तर होगा तीन सौ चौरासी। मल्टीप्लिकेशन एल्गोरिदम। अब समय है आसान तरीके से बड़ी संख्याओं की गुणा करना सीखना। इसके लिए लैटिस मल्टीप्लिकेशन एल्गोरिदम का इस्तेमाल किया जाता है। एल्गोरिदम में कतारों और कॉलमों से बने एक ग्रिड का प्रयोग किया जाता है। कितनी कतारें और कॉलम होंगे, उनकी संख्या का फैसला गुणा की जाने वाली संख्याओं में मौजूद अंकों की संख्याओं के आधार पर होगा। अगर दो अंक वाली किसी संख्या की गुणा दो अंक वाली ही किसी और संख्या से होगी तो दो कॉलम और दो कतारें बनानी होंगी। दूसरे शब्दों में इस ग्रिड में चार सेल होंगे। ग्रिड में हर सेल दो दो हिस्सों में डायगोनल यानी विकर्ण रेखा से बटा होगा। ऊपर वाला त्रिभुज दहाई वाले स्थान के लिए है और नीचे वाला त्रिभुज इकाई वाले स्थान के लिए। आइए अब दो अंक वाली संख्याओं को गुणा करने के लिए इस ग्रिड का प्रयोग करें।
आइए लैटिस मल्टीप्लिकेशन एल्गोरिदम का इस्तेमाल करके छप्पन की गुणा चौदह से करें। छप्पन ऊपर लिखिए और चौदह उसके नीचे लिखिए। पहले एक और पाँच की गुणा करें। पाँच को इकाई वाली जगह पर रखें और ज़ीरो को दहाई वाली जगह पर। इसके बाद चार और पाँच की गुणा करके बीस प्राप्त करें। अब बीस की ज़ीरो को इकाई वाली जगह पर रखें और दो को दहाई वाली जगह पर। इसके बाद एक और छह की गुणा करें। छह को इकाई वाली जगह पर रखें और ज़ीरो को दहाई वाली जगह पर रखें। आखिर में चार और छह की गुणा करें। नतीजा होगा चौबीस। दो को दहाई वाली जगह पर रखें और चार को इकाई वाली जगह पर रखें। अब हर विकर्णी कॉलम में संख्याओं को जोड़ें और इसकी शुरुआत नीचे से करें। चार बराबर चार। छह जमा दो जमा शून्य बराबर आठ। शून्य जमा पाँच जमा दो बराबर सात। शून्य बराबर शून्य। अब परिणाम को बाएँ से दाएँ की ओर पढ़ें, यानी शून्य, सात, आठ, चार, यानी सात सौ चौरासी। इसलिए हम कह सकते हैं कि चौदह गुणा छप्पन बराबर सात सौ चौरासी। हमने क्या चर्चा की? अगर किसी संख्या की गुणा शून्य से की जाती है तो परिणाम भी शून्य ही होगा। यदि किसी संख्या की गुणा एक से की जाती है तो परिणाम वह संख्या ही होगी। अगर किसी संख्या की गुणा दस, सौ या हज़ार से की जाती है तो उस संख्या के पीछे उतनी ही ज़ीरो लगा दी जाएँगी जितनी दस, सौ या हज़ार में होती हैं। दो संख्याओं को किसी भी क्रम में गुणा करने पर परिणाम वही रहता है। बड़ी संख्याओं की गुणा लैटिस मल्टीप्लिकेशन एल्गोरिदम का इस्तेमाल करके की जाती है।